Hello friends, welcome back to my YouTube channel in learn together. So friends, आज हम डिस्कस करेंगे Microbiology का जो सेकेंड पार्ट है, infection control including safety का पेपर डिस्कस करेंगे। और मैंने Microbiology का जो है वो पहले ही डिस्कस कर दिया है, उसमें थोड़ी लॉन्ग वीडियो चली गई थी, तो लॉन्ग वीडियो की वजह से मैंने सेकेंड वीडियो बनाई है infection control की। अभी तक अगर आप लोगों ने वो उस पेपर को नहीं देखा तो आप लोग वो जाके देख सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को पहले मैं बता दूं कि इसमें जो पेपर थोड़ा ब्लर आ रहा है, मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करती रहूँगी और आप लोग अपना पेपर चेक कर सकते हैं। तो फाइव नंबर का क्वेश्चन है, लॉन्ग ऐसे क्वेश्चन जो infection control including safety में था। Discuss various methods of the sterilization and explain role of nurse in C S S D. तो डिस्कस वेरियस मेथड्स, जो भी स्टरलाइजेशन के जितने भी मेथड्स हैं उसे डिस्कस करने हैं एंड एक्सप्लेन करना है रोल ऑफ नर्स, क्या रोल ऑफ नर्स होता है C S C S S D. ठीक है फ्रेंड्स, एंड आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। एंड आप लोगों की अब नेक्स्ट वीडियो से मैं फार्माकोलॉजी की क्लासेस लूँगी, फार्माकोलॉजी के नोट्स प्रोवाइड करती रहूँगी, तो आप लोगों को बहुत ही हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में short note short note questions. First number पे है prevention of surgical site infection. तो फर्स्ट नंबर पे है prevention of surgical site infection. तो सर्जिकल साइट infection के क्या-क्या प्रिवेंशन कर सकते हैं, शॉर्ट आंसर का क्वेश्चन नंबर सिक्स का फर्स्ट है। सेकेंड में है standard safety rule for droplet infection. So जो ड्रॉपलेट infection होता है, जैसे कि ट्यूबरक्लोसिस है, तो ट्यूबरक्लोसिस एक ड्रॉपलेट infection है, तो हम लोग क्या-क्या सेफ्टी रूल्स स्टैंडर्ड कर सकते हैं, तो उसके बारे में डिस्कस करना था। क्वेश्चन नंबर सिक्स का थ्री है नीडल स्टिक इंजरी। तो नीडल स्टिक इंजरी क्या होती है, तो उसके बारे में कैसे प्रिवेंशन करना होता है, प्रिवेंट करना, तो उससे थोड़ा डिटेल में लिखना था। क्वेश्चन नंबर सेवन का फर्स्ट है international patient safety goals. So international patient safety goals and second था capturing of incidents and root cause analysis. Third था anti microbial resistance. So infection control का थोड़ा आप लोगों को कठिन भी लगा होगा, क्योंकि इसमें से दो एक दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप लोगों ने शायद रिवाइज ना किया, बट वैसे बहुत ही ईजी है, because इसमें जो फर्स्ट है वो स्टरलाइजेशन मेथड दस नंबर का है, वो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। और सिक्स नंबर के जो तीन क्वेश्चन है वो भी सरल है, बस दो नंबर में थोड़ा लग रहा है कि शायद आप लोगों ने ना की हो, लेकिन आप लोग कमेंट्स में बता सकते हैं कि आप लोगों का पेपर कैसा गया। अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देख लेते हैं जो आप लोगों की डिमांड थी कि पेपर को सॉल्व करा दीजिए। सो क्वेश्चन नंबर एट का फर्स्ट है subsequent infection by the same parasites और micro organism the host is called. तो ऑप्शन हो जाएगा बी सेकेंडरी infection.
क्वेश्चन नंबर एट का टू है, in the hospital in case of the cardiac arrest type of emergency code is initiated. तो कोड जो देंगे वो ब्लू देंगे। इसमें ये पूछा गया है कि हॉस्पिटल में अगर कोई भी केस हो रहा है कार्डियक अरेस्ट का तो टाइप ऑफ इमरजेंसी कोड, जो इमरजेंसी कोड होता है तो किससे कौन सा कोड देंगे, तो कोड होगा blue. Next question number three है, patient are more risk of the getting deep venous thrombosis who have the undergone surgery. तो इसमें पूछा गया patient are more risk, patient को जब कोई भी सर्जरी होती है तो किसमें सबसे ज़्यादा रिस्क होता है, डीप वीनस थ्रोम्बोसिस में। ये वीनस में थ्रोम्बोसिस होने का चांस सबसे ज़्यादा रहता है। Who have undergone surgery, तो ऑप्शन हो जाएगा थ्री का B, hip and knee surgery. तो दो सर्जरी होती है हिप एंड नी सर्जरी में वीनस थ्रोम्बोसिस होने का सबसे ज़्यादा रिस्क रहता है। क्वेश्चन नंबर एट का फोर है, group of disinfectant solution is widely used as a skin disinfectant. So question number four का डी है, a group of disinfectant solution solution. देखिए डिसइंफेक्टेंट एंड एंटीसेप्टिक में दोनों में डिफरेंस आप लोगों को पता होना चाहिए। मैं अभी बता दे रही हूँ, एंटीसेप्टिक जो होता है वो हमें लिविंग बॉडी में यूज करते हैं एंड, उम, जो, उम, डिसइंफेक्टेंट होता है उसे हम नॉन लिविंग बॉडी पे यूज करते हैं। लेकिन इसमें जो, उम, सॉल्यूशन पूछा जा रहा है जो कि स्किन को डिसइंफेक्टेंट करता है, यूज किया जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा, अ, डी। इसमें डी या बी में कंफ्यूजन है, डी होगा कि बी मैं अब आपको बात बताऊंगी क्योंकि। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, the correct of the donning of full PP kit are. So option B हो जाएगा फाइव का B, mask, eye protect, eye protection and apron, apron gloves. और सी है specimen for examination of the syphilis should be collected from the lesions are. So जो स्पेसिमेन का जो सैंपल लिया जाता है सिफिलिस का कलेक्टेड फ्रॉम द लीजन्स और तो ग्लास स्लाइड पे लिया जाता है, मतलब कि कांच के स्लाइड पे लिया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है सेवन है, when a patient है transplant surgery he requires type of isolation. So question number eight का सी हो जाएगा absolute isolation. So friends I hope आप लोगों को ये हेल्पफुल लगा होगा वीडियो, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो पसंद है तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंडों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट टॉपिक के साथ।